पैर की जूती समझने वालों की कमी नहीं मिया बीवी में बहामी एतराम और एतमाद ना हो तो तालुकदारी की लकीर जगा जगा से मिटने लगती है यहां तक कि आखिर तूट जाती है शबीर ने आरिफवाला में एक ऐसा ही वाकिया देखा है जहां एक शोहर अपनी बीवी को महद अपनी बीमार मा की खिदमत करने के लिए लाया था लेकिन कहानी कुछ और थी आप भी देखिए क्योंके कोई देखे न देखे शबीर तो देखेगा शबीर ने देखा के तैमूर अपनी मा के पाऊं दबा रहा था और मा बेटे को दुआएं दे रही थी आप मा अप कुछ दर्थ ठीक हुआ आप बेटा अप चल चलाओ का टैब है कुछ अराम तो आया है वेसे तैमूर इन मैं सोच लिए तेरी शादी करवा दूँ ताके पर सुपों उसे मर सको तैमा कैसी भासे कर रही हो और ऐसे भी तुम परेशान मत हो मैंने तुमारे लिए बहु देख रखी तैमूर के इस इंकिशाफ पर मा बिली किसी तेजी के साथ ठड़ी है चाहोगा मा तुम्हें खुशी होई न ये सुनकर क्या होगा तेरा दिमाग तो ठीक है मैंने सिद्रा को जबान दे दिये क्या मुदी कहूंगी मैं उसे मा पहली बात तुझे है कि मुझे खांदान में शादी करनी नहीं है और सिद्रा मुझे वैसे भी पसंद नहीं है मैं जिस लड़की को पसंद करता हूँ वो इसलामाबाद में रहती है और जो तुम कहती हो ना कि तेरे लिए चांती बहूलाओंगी चांती बहूलाओंगी तुमसे देखोगी तो खुशी के मारे खिल जाओगी बेटे की बात सुनकर मा का सांस चड़ गया और वो मुठियां भीच कर अपने घुसे पर काबू पानी की कोशिश करने रही अरे दिमूर क्यों अपनी बीमार मा को जल से जल मारना चाहरा है तू जब मैं मर जाओं तो करनी जो शादी तेरी शादी सिद्रा से ही होगी मैं बताई देरी ठीक है करवादो अपनी भानजी से मेरी शादी फिर लेकिन अगर मुझे कुछ हो गया ना तो बाद में कुछ मत कहना अरे तुझे कुछ नहीं होने वाला इतनी प्यारी लड़की है देखी भाली खानदान की खुबसूरत बच्ची है तेरी खिजमत करेगी और क्या अमा मेरी मर्दी नहीं है तुम्हारी मर्दी जो तुम करो मा को खासी आ गई और बेटा उसे संभालने की कोशिश करने लगा अब मा अब देखा तुम्हें बोला है ना परिशान मत रुआ करो खुस्तर मत क्या करो पानी लेके आता हूं मैं नहीं मुझे ने चाहिए तेरे हाथ से पानी माने चल हट जा यहां से बच चला जा अच्छा पर लेट तो जाओ यहां पर आराम से लेट जाओंगी जा तू दफा हो जा जब मैं मर जाओंगी तो कर ले ना जहां दिल चाहे शादी मेरे होते हुए मैं तूचरी बव नहीं लाओंगी कोई और सिद्रा ही आएगी मेरी बव बनके इस गद में अच्छा पी आप लेट ने अच्छा लग रहा तू मा हापती कापती बेट पर लेट गई और बेटा उस पर चादर डाल कर चला गया तैमूर एक प्रॉपर्टी डीलर के साथ काम करता था और इसलामाबाद में किसी लड़की से महब्बत करता था एक तरफ मा की जिब थी और दूसरी तरफ वो लड़की किसी भी हाल में तैमूर को खोना नहीं चाहती थी शबीर ने देखा कि तैमूर अपनी दोस्त लड़की के साथ कार में जा रहा था गाड़ी लड़की ही चला रही थी और तैमूर बरावर वाली सीट पे बेटा हुआ था लड़की ने लबे सड़क एक किनारे पर अपनी गाली रोब भी बरावर से ट्राफिक गुज़र रहा था तुमने बात कि अगर में अपने घर पार खर आखिए अपनी तूसरे ही अगए कि तुम कभी जोगे अपने घरवालों को जो तो एक कि अना यला में बहुत परशान हुआ है ठाने तुमे बताया था नँ मी की बिमारी के बारे में क्या हुआ उनको जब मैंने उन्हें तुम्हारी और अपनी दोस्ती के बारे में बताया तो उस शरीद घुस्से के आलम या इसकी वज़े से उनकी तवियत खराब हो गई हॉस्पिटल लेके भागा एक अफ़े हॉस्पिटल में रही तवियत उनकी ठीक नहीं है उनको सद्मा और उनको हुआ है यह जानकर के तुम्हारी मेरी दोस्ती लेकिन वो खुश नहीं है तुम्हारी और मीरी दोस्ती तो फिरो मेरे ख़या है तो निक्मुरे प्रहीजा निक्न को अजीज शाल अगरा एंगोगा जाते देख रहे हैं एक बूसरे से कुछ फासले पर चलते हुए धाबे की कुर्सियों पर बैट गया जाए आप दो चाय लाइएगा प्लीज नाइला पूशे मादू है तुमालों को समझाना तुमारे लिए मुश्किल होगा तुम मेरी भी तो मच्बूरी समझने की कोशिश करो तेमूर मैं तुमको पहले भी बता सुकियों मुझे तुमसे कुछ ने चाहिए तुम क्यों नहीं समझते हो इस बात को एक बार अम्मा के भाईश पूरी होने तो करने दो मुझे उनकी पसंदे शादी मैं फाफस तुम्हारे पास रियाओंगा तुम पर ही शादी करूँगा शादी दुसरी शादी करो के मुझे मुझे यकिन धानी करवाने की कोई जरूरत नहीं है जो तुम्हारी अम्मी कहती है वो करो तुम तैमोट allora यसे भी तुम्हारे होने या ना हने से मुझे कोई पर्तु मेरे सास मेनाला तुमें ज्यादा ही जज़धा थी हो enfor दी तो तुम्हें मेरी मजबूरी का हैसाथ रिख नायला खामोशी से उठी और ड्राइविन स्वीट पर जाकर बैट गई उसना गाली स्टार्ट कर दी तैमूर भी खामोशी से बरावर वाली स्वीट पर बैट गया और फिर वो दोनों कहीं बहुत दूर जाते दिखाई थे यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक कहीं जाईएगा नहीं हमारे साथ रहिएगा क्योंके कोई देखे नदेखे शपीर तो देखेगा तैमूर कहा हैं आप आप हाँ वो एक साहब की कॉल्सी उसे दमीन के सौधे की बात चलेगी ना क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है मुझे क्या पता क्या करती हूं मैं आयाशीया करती हूं गारादियों के साथ गूमती हूं आयाश आदवी तो तुम हो अगर बच्ची का खयाल ना होता ना तुमारी शकल नहीं देखती मैं अकवाज बंद करो और कान खुर कर सुन दो अगर शिराफ़त से दिन तकी गुदार नहीं आ ना तो चुप चप यहां आ जाओ तुम तैमूर नायला को इस बात पर राजी कर लिया था कि वो दूसरी शादी उसी से करेगा और फिर तैमूर की शादी उसकी मा की पसंद से सिद्रा से हो गई वो एक बच्ची का पाप बन गया और इस दोरान अपनी बीवी से जान चुड़ाने के लिए उस पर मुबएना तशद्द करता रहा तैमूर घर के सहन में नायला से फोन पर बात कर रहा था कि ऐसे में उससे अपनी बीवी की पुकास पुनाई तैमूर अच्छा तैमूर कहा है आप एक सहाब की कॉल ती उससे दर्मीन के सौड़े की बात चलेगे ना क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा मुझे क्या पता अच्छा यह पता है रख रखे रखे चाय थंडी होगी गरम कर दूँ एच तैमूर यह तुमाज तो इस तो इस तना संस्की गर दी है जबाफ तो तो ठीक है तुमारा मेरा दिमाब तो बिलकुल ठीक है लेकिन आज़ आप बहुत आवाओं में होड़ा है मुझे सब पता है तुम्हाने तो मैं ठंडी ही चाय पी लूँगा तो इस बात कान खोल कर सिम लो अगर तुम्हें मेरे मामलाप में तांग राई ना तो मुझे बुरा कोई नहीं होगा मैं तुम्हें आप अपनिली शाजी करके नहीं क्या मतलब है तुम्हारा क्या मतलब है धंकी दे रहे हो तुम्हें दो दालाग अमाल इंजा कुछ ने बीवी के मूपध हाथ सुद दिया अच्छ अम्हा कुछ ने बीवी को ठक्का देकर किराच किया जिस पर वो मजीद घुस्से में आ गई और अपने शोहर को मुबाइल चीन कर उसे चेक करने की पुश्च करने लिए अठेव हो तुम्हार के मैच वह ना तो तुछ कर दिखाओ और अमाई यह तमर्त मुझे कुछ परता नहीं है मुझे सब कुछ बता है तुम्हारी हरकते हैं चोड़ी की है ड़कर रहा है मैंने अर्य चुप पूरा भीला तेर तैमूर की बीवी सिद्रा पर ये खुल गया था कि उसका शोहर किसी नायला नामी लड़की से महबद करता था इसी दोरान सिद्रा ने एक बेटी को जनम दिया लेकिन लड़ाई जगडे बढ़ते ही जा रहे थे और उधर नायला तैमूर पर शादी का दबाव डाल रही थ शबीर ने देखा कि नायला फोन पर टैमूर से बात कर रही थी वैसर टैमूर एक बात पताओ मुझे तुम ने अपने घरवालों से एक बात की मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम्हारी बीवी ने तुम पर जादू कर दिया है तैमूर को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे रोज मरा के लड़ाई जगड़े और तशद्द्द से तंग आकर सिद्रा अपने घर जाकर बैठ गई थी उधर नायला भी शादी के लिए दबाव डाल रही थी तैमूर अपने साले से जाकर मिला और दोनों में छगड़ा हो गया शबीर ने देखा कि तैमूर और उसके साले के तर्म्यान शदीद नौयत की छड़प हो रही तैमूर साब आपको शरम आनी चाहिए इतना मारा है आपने मीरी बेहन को सारे जिसम पंडील पड़े हुए है तुम लोग हो ही इतने घटिया खांगा अपनी बेहन से कुछो क्या क्या हरकते करती रहती है वो तुदर शबीर ने ये भी देखा कि सिद्धा ने अपने भाई के हाथ से फोन चीन लिया क्या करती हूँ मैं आयाश है करती हूँ गार आदियों के साथ भूंती हूँ आयाश आद्मी ता तो हो अगर बच्ची का खयाल ना होता ना तुमारी शकल नहीं देखती मैं अध्वास बंद करो और कान खुर कर सुंदो अगर श्राफ़त से दिन तकी गुदार नहीं आदा चुप चाब यहां आजाओ तुम्हें लेने वेने नहीं आउंगा और आप तुम्हाई से बोलो कि पहनोई से तरफ तामीज से बात किया करें खुदा अफिस थेलो थेलो थ तुम्हें से बावजूदान के बज़र्गों की वजह से दोनों मिया बीवी में सुला सफाई हो गई थी लेकिन तैमूर अब किसी हत्मी फैसले पर पहुचना चाहता था उसने अपनी मैभूबा से जूट कह दिया था कि उसने अपनी मा और बीवी को दूसरी शादी पर र अपनी मैभी ने पीछे सो उसका शाना थमता पाया तो उसने मुड़ के देखा मांदे चाहे लेके हाजर है शुट्रा मैं तारी राथ दो नहीं सखा था मुझे मालू मैंने तुम्हार साथ बहुत ज्याती कि उसके तो मुझे माफ कर देखा असलिए वो एक बजारी औरत ने मेरी दिमाग पर कबदा किया हूँ पैमूर की बीवी की आखों में आसुआ गए थे और वो मुझे मोड़ कर जाने लेगा सिद्रा सुनो क्या हम आज बहाल आउटिंग पर चैने दिल चाह रहे हैं तुम तियार होकर आचो प्लीज हम आज मोटर साय की पर चाहिए सिद्रा ने मुड़कर अपने शोहर की तरफ देखा और फिर भूचरे ही लम्हे वो दोनों मोटर साइकिल पर जाते दिखाई थे मिया बीवी के दरम्यान तालुक काट ठीक हो गए थे लेकिन तैमूर को एक बहुत बड़े सानहे से गुजरना पड़ा दोनों मिया बीवी मोटर साइकिल पर सैरो तफरी के लिए जा रहे थे कि रास्ते में डाकूओं ने उनको लूट लिया मजाह मत करने पर उन्होंने गोलियां चलाइं जिसके नतीजे में सिद्रा की मौत वाके हो गई पुलिस ने तफ्तिश की तो पता चला कि शोहर ने अपनी बीवी से जान चुड़ाने के लिए ककेती की दौरान गतल का ड्रामा रचाया था कतल सपाथ शोहर ने ही किया था फुलिस ने कातल को गरिफ्तार कर लिया ये 12 जबरी 24 की रात को वान फाइब पे पुलीस को काल मौसूल होती है कि तैमूर ताज नमी बंदा अपनी बीवी के साथ गाउं जा रहा था रास्ते में डापकों ने रोखने कोशिश किया बादात की तो मुझामन पर फायर लगया खातून जामबक हो गी है जिस पर फायर पर मुकामी पुलीस ने रिस्पॉंड किया अमारे डीपियो साथ केप्टन तारिफ लाइस साथ भी पिसी ले आए और बड़ा अंदोनाक वाक्या था अवामन नास जो है एड़िद के गाउं की वो भी इकटी हो गई लोगों लोग एक खौफ का शिकार थे अब्तदाई तफ्तीश जो है वहाँ से स्टार्ट की गई पी एफसे की टीम भी आ गई फरंजिक एविडेस जो थी वो भी कुलेक्ट की गई जब मजीद तफ्तीश का दार्यकार वसी किया गया तो हकायक आएस्ता आएस्ता खुलने शुरू हो गए और दुराने तफ्तीश ये बाद खुलकर सामने आगी कि इसने ग्रिलू नाचाकी की बिना पर अपनी बीवी को खुदी फायर मार कर कतल किया और दुराने डिगेती मुझामत पर डापों की फारिंग से जहां वक्त होने काला जूटा बेवनियाद एक ड्रामा रचाक्टर वन फाइपी कॉल करके डिगेती में गतल का मुझामत तरच करवाया फिर इसकी अबुरी बेल हमने खारिज करवाई खारिज करवाने के बाद इसको गिरुफतार किया पिर इसने तस्लीम किया कि मुझे ये गल्ती होगी या कि रिल्यून नाचाकी थी जिस बिनाबे मैंने अपना इसकी मुन्सूबा बंदी करके खुद ही इसको वहां विराने में ले जाके दोगाने सफर फार मारकर मैंने कतल कर दिया और बाद आधा मैंने वान फाइप पे कॉल चिरा दी कि जी मेरे साथ डिकेती की बादाथ में मुझामत हुई है और मेरे बीबी को डाकूने मा दी है तो ये बड़ा दोनाग आधसा था बड़ा दोनाग वाक्या था अलाके में बड़ा खौक और रास था असलाम लेकि मेरे नहाम जम्मी लड़ा था मैरे मैं सौलाइस को पाग वतन कर यह जी मेरी बेहन का कतल हुआ है कतल हुआ है तो हम मोका पर पहुंचे थे तो मेरे बेहन वही ने मटरामा रचाया ये डिकेटों ने फायर लगा था और उनने इडिकेटी के नियत से ना फायर लगा कर कतल कर दिए लेकिन जब हम मोका पर पहुंचे तो हमने देखा कि ये तो कुछ और मामला लग रहा तो हमने पुलीस को दी क्रॉस वरिये तो उसमें पहले मकदमा दर्ज करवा दिया था पहले मामला देखा माप पुलीस को मन अड़ा कि आप इन्वेस्टिकेशन करें अमें इस कर सकता है तो पुलीस को प्रापरटी के काम में भी अपने मालिकों को चूना लगाया हुआ था शबीर ने एक बच्ची की मा के गातिल को इबरतनाग सजा देने का मतालिबा किया है देखते रहिए क्योंके कोई देखे न देखे शबीर को देखेगा इनसान खुद घरजी की उस सता तक पहुंच चुका है कि अपने मकसद के हुसूल के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है इकदार पामाल कर सकता है लोगों को नुकसान पहुंचा सकता है और आगे बढ़ते हुए लोगों को रौन सकता है शबीर ने देखी है एक ऐसी ही कहानी चिनियोट में इसका ताना बाना महपत के तारों से बुना गया है लेकिन क्या वाकई ये महपत थी मैं हूपारस मस्रूर और आप देख रहे हैं कोई देखे न देखे शबीर तो देखेगा शबीर ने देखा कि समया का छोटा 17-18 साल का भाई अपनी बहन के घर में था उसके चेहरे पर गुस्से और जुनलाहट के असार थे और वो अपने मुबाईल फॉम में मश्रूफ था समया घर के काम काज में मश्रूफ थी भाई के सामने से गुजर हुआ तो वो एक लम्हे को ठहर गे हैं? तुम कब आए? और दर्वाजा किसने खोला? खुलावा था? खुलावा था? अच्छा और ये तुम्हारा मूग क्यों लटका हुआ है? खाना खाया तुमने? मुझे भूख नहीं है भूख नहीं है? बाह सुनो, ये तो मुझे से बात कर रहे हो या फोन में घुसे वे हो? और एक बात बताओ, कोई काम धंदा शुरू किया या नहीं? कैसे करूँ धंदा? उसके लिए पैसे चाहिए होते हैं, मेरे पास नहीं है पैसे नहीं है? तो कोई नौकरी कर लो, कोई मज़़ूरी कर लो कल ये भी मुझे कह रहे हैं, कि कितनी बार कहा है तुमारे भाई को कि आकर दुकान पर बैट जाए, महीने का खर्चा दे दिया करूँगा लेकिन तुमारे भाई की शान में तो गुस्ताखी हो जाएगी न, किरियाने की दुकान पर जो बैट जाओगे भाई, मुझे बता आखे तु चाहता क्या है? कुछ नहीं चाहता, जीब मुसीबत है, मुझे से देखो, काम करो, काम करो तो करो ना काम? कर लूँगा, कर लूँगा, एक तो रक्षे के किराया तक के पैसे नहीं है मेरे पास तो ले लो पैसे, लेकिन अपना और अपने माबाप का खयाल तो करो चेलो सा रुपे, और जाओ बाजी, भीग दे रही हो क्या? सा रुपे में क्या होता है? बाजी, अजार रुपे दे दो, मुझे दुखान वाले का उधार वाप्रिस करना है क्या? उधार? तुमने फिर पान और सिक्रेट की खर्चे में उधार चड़ाया है ना? या अल्ला, मेरे भाई को कुछ अकल दे ये लो, और कान खोल के सुन लो, कोई काम करो, मेरी अब बस हो गई है बाजी, तुम कितनी अच्छी हो ना? देख न, किसी दिन मैं भी तुम्हारे काम होगा काम होगा, चलो भागो यहां से, अभी मरान आ जाएंगे न, तो तुम्हें बाते सुनाएंगे और फिर तुम्हारा मूँ बन जाएगा अरे मेरी प्यारी बाजी दूरो जाओ, चलो जाओ, और ये दर्वाजे की गुंडी गिरा के जाना समिया की पांच बरस पहले शादी हुई थी, वो एक बच्ची की माँ थी खुजूल खर्च और दिल फेक किसम की शख्सियत थी, इसी वज़ज़ से शोहर से अक्सर जगडा रहता था शबीर ने देखा कि समिया का शोहर तयार होकर घर से बाहर निकल रहा था कि उसने बीबी को आवाज दी, जो मुबाइल से अपनी सेल्फी बना रही थी समिया, यह क्या तुम हर बाद सेल्फी बनाती रही थी अच्छा बास सुनो हाँ, बोले कर जो तुम्हें पैसे दिये थे, तो मुझे दो, दुकान के लिए कुछ समान खरीद दिना वो तो नहीं है मेरे पास क्या मतलब, अरे भाई कल तो बीस हजार रुपे दिये है तो? तो क्या? कहां गए वो पैसे? मुझे कुछ चीजे लेने भी माकप की, तो मैंने खरीद लिए अरे यार, मुझे पूछते रिती बीस हजार रुपे में तुमने ये खराफाद खरीद लिए बचे हैं कुछ दो चार हजार रुपे, कहे तो दे दू इसी एक बात बताओ, कि इतना मेकप तुम किसके लिए करती हो? मैं तो जब भी घर में आता हूँ, तो तुमाज चेहरे पे बारा बज़े होते हैं करती हूँ किसी के लिए, क्यों बताओ? अच्छा बस, बत तामीजी की ज़रूरत नहीं है सारा दिन दुकान भी जखचक मारो, और घर पे आके अच्छा, जो पैसे पढ़ें देओ मुझे तुराज भी पढ़ें, जा कर ले ले तुराज समाख सेल्फी नहीं बनाने देगा एक पिच्छर बनाओ, तो इस पे भी आजाए समिया की फुजूल खर्ची और उल्टी सीधी हरकतें बढ़ती जा रही थी और वो अपने छोटे भाई को अलग नवाज रही थी शोहर शदीद बेजार था और समिया भी अपने शोहर से छुटकारा हासिल करने के बारे में सोच रही थी एक दिन समिया का भाई अपनी बेहन से पैसे लेने आया तो उसने अपनी बेहन को शदीद इश्तियाल में पाया एक दिन समिया का भाई अपनी बेहन से पैसे लेने आया तो बेहन को शदीद इश्तियाल में पाया बाजी, क्या हुआ? बाई साब से लड़ाई हुई है क्या? बहार में जाएं तेरे बाई साब और तु फिर से पैसे मागने आ गया? अरे बाजी, आप मुझे बताओ क्या हुआ? बाई साब को ठीक कर दूँगा? मैं नहीं रह सकते उसके साब, गुट-गुट का जी रही हुँ अरे बाजी, क्या कह रही हो? क्या कर दूँ? अमा तो कह दे कि मुझे तुनाब करवा दे, मैं डूलूगी कोई दूसरा अच्छा कह दूँगा, आप एक काम करो, मुझे अपने परस्में से कुछ पैसे दो चल, दफाओं यहां से, नहीं मेरे पास पैसे वैसे तो तीनी हजार पड़े मेरे पास बस सरिफ बाजी प्लीज, सिर्फ पांच्छ वर्भी दे दो तो बाज नहीं आएगा ना? चल, जाएं यहां से यहां लेते हैं एक छोटा सब्रेख कहीं जाएगा नहीं, हमारे साथ रहिएगा क्यूंके कोई देखे, न देखे, शबीर तो देखेगा यह कौन है? बहन है तुमारी? हाँ, बाजी यह मेरा दोस्ट खलील है, कभी-कभी आजाता है दुमारी अच्छा अच्छा खलील, क्या करते हो तो? मेरा दूद का कारुबार है अच्छा तो अपने दोस्ट को भी सिखाओ ने कारुबार करना एक नंबर का जिदीन सानेव हो का नमारा जबड़ा हो गया एकनी जोर से मेरा हाथ पक्राइए कि पूरे हाथ में नील डाल दी ओ देखो देखो है ना नील क्या करूँ पिट्टी रहूँ मावज़ो करती हूं तुमसे देखो अब मेरा खून खोल रहा है तुम ना एक दफास को समझा दो मना खौमका में खून हो जाएगा होता है तो हो जाए जान तुछ उटेगी न मेरी बेहनोई की लांतान और डांट डपट का समया के भाई पे इतना तो असर हुआ कि वो कुछ वक्त के लिए अपने बेहनोई की दुकान पर नौकरी करने लगा और वहाँ पर खलील नामी उसका दोस्त भी आने लगा शबीज ने देखा कि समया किचन में चावल निकालने के लिए डबा खोला तो वह खाली था उससे शदीद खोफ्ट हुई उसना कुछ देख सोचा और फिर खुद ही अपनी दुकान पर पहुँच गई यहां उसका भाई और उसका एक दोस्त मौटू किया कर रहा है यह काफिया रख रहा हूं गिरा गाएंगे ना बाजी तूम हाँ घर में चावल खतम हो गए देना है थाली अच्छा देता हूं और कुछ तो नहीं चाहिए नई यह कौन है वहने तुम्हारी हाँ बाजी यह मेरा दोस्त करते हो तो मेरा दूट का करूबार अच्छा तो अपने दोस्त को भी सिखाओ ने कारूबार करना इसे तो मैं कहता रहता हूं अच्छा इपाल भाई आए ना तो तुम दोनों घर आजाना मैं बिल्यानी बना रही ह साम में आएंगे मैं काम करता हूं एक गिंटे बाद खलील को भीज़ेता हूं आप इसको देदी हैं चलो ठीकिए खलील और समया की निगाहें मिली जिन में बहुत कुछ था समया ने अपनी अदाओं से अपने भाई के दोस्त को अपना दिवाना बना लिया था और भाई को भी इस ऐतमाद में ले लिया था कि वो अपने शोहर से तलाग लेकर उसके दोस्त से शादी कर लेगी खलील से गाहे बगाहे मुलाकाते हो रही थी लेकिन मुश्किल ये थी कि शोहर तलाग देने पर राजी नहीं था शबीर ने देखा कि शोहर की गेर मुझूदी में समया का भाई और दोस्त राइंग रूम में बैठे गफशप कर रहे थे कि ऐसे में समया भी कमरे में दाखिल हुई तो शोप पर जा रहा है शिर्ट बस यार जाने का दिल तो नहीं गरता पर जाना पड़ता है पर जाय करो उमारे लिए बैठे रहे है फान मेरे प्यारे भाई दही लादोगे सालन तयार होने वाला है वह इसे मंगा लो जाया है भई तो लादे निकम्मे इंसान सुष्ट इतना सा काम भी अपने दोसे करवाओगे जाओ तुम लेकर आओ तुम ही लेकर आओगे जाओ जब तक में तुमारे दोस को खबनी देती है पर बगाया पैसे मैं रखूँगा ब्लैक मेलर रख लेना देकर तुम आओ जल्दी आना अच्छा ये बताओ तुमने बात की ती उससे एक नंबर का जिदी इंसाने वो करन हमारा जगड़ा हो गया इतनी जोर से मेरा हाथ तक्राल कि पुरे हाथ में नील डालती तेखो तेखो है ना नील क्या करो पिट्टी रहो मावज़ो करती हो तुमसे देखो अब मेरा खून खोल रहा है तुमना एक दफा उसको समझा दो मना खौमा का में खून हो जाएगा होता है तो हो जाए जान तू छुटेगी ना मेरी किसकी जान छुट रही है एलो बाजी धाई और फिर वही हुआ जिसका डर था समया के भाई और आशिक ने मिलकर एक रोज बहाने से समया के शोहर को कुछ खिलाकर भिहोश कर दिया और फिर सेलेंडर की गैस खोल कर आग लगा दी समया का शोहर जलकर कोईला हो गया मुल्जमान ने इस बत्तरीन कतल को हादिसे का नाम देना चाहा लेकिन पुलिस के सामने बहुत जल्द ही हकिकत आ गई और तमाम मुल्जमान को किरिफ़कार कर लिया गया अजी हमारे थाना लालिया में एक औरत मुल्जमा समया बीबी ने आज से कुछ दिन पहले ये कहा कि उसके खामन हासाथी तोर पर काल कर गए है चुला फटने की वज़ा से जलने से तो जब पुलीस मौका पर पहुंच जीशवाय दिकटे किये तो मालूम हुआ कि ये कोई हाथा नहीं है ये फ्लैंड एक मर्टर था और जब तफ्टीश की गई तो इससे ये मालूम हुआ कि वो मक्तूला समया जो कातल है समया उसने अपने खामन मक्तूल इमरान को कतल किया पहले बहुश किया बहुश की दुआई दे कर उसके बाद चुला जो है उसकी गैस लीक करके अपने भाई और एक आशना के साथ मिलकर इसको एक मर्डर की शकल दे दी तो ये जो कतल था उन्होंने चुपाने की कुशिश की लेकिन पुलीस ने इसको बड़ी जाफशानी औ प्टीश करते हुए जो कातल थे उनका सुराव लगाया और अब वो कातल सलाखों के पीछे हैं और हम इस पर पूरी अपनी अच्छी तरह से केस को तयार करके मुल्समान को सदा दिल्माए शबीर ने चिन्योर्ट में पेश आने वाले वाके पर अफसोस का इजार किया है औ हाँ अमारे प्रोग्राम का वक्त कत्म हुआ अगले हफ़ते फिर हाजिर होंगे इसी वक्त सिर्फ एक्सप्रेस नियूस पर देखना मत भूलिएगा क्योंके कोई देखे न देखे शबीर को देखेगा अगर आप अपने एर्ध गिर्ध होने वाले किसी गहर मामूली वाके से शबीर को आगा करना चाते हैं तो SMS करें S.A.B. लिख कर स्पेज दें और अपना मेसेज अपने शहर और नाम के साथ 247 पर पेज दें फैक्स करने के लिए हमारा नंबर है 021-3580-3820 खत लिखने के लिए हमारा पता है 5 एक्सप्रेस वे औफ कुरंगी रोट कराची एक्सप्रेस नियूज शबीर तो देखेगा